आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसी ही लाजवाब रेसिपी। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Zaika apne kitchen का। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसी मज़ेदार लाजवाब रेसिपी जिसे देखकर ही आपके मुंह में पानी आ जाए। तो इस बढ़िया सी रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है हाफ कप मूंग की दाल। यहाँ पर हमने धुली हुई मूंग की दाल ली है। इसको अच्छे से हमने धो लिया है 2 से 3 बार और इसको हमने 2 घंटे के लिए अच्छे से भिगो दिया था। तो दाल हमारे यहाँ पर फूल चुकी है, तो इसका जो हम पानी है वो निकाल देंगे। और यहाँ पर हमने लिया है एक मिक्सी का जार, इसमें जो सारी दाल है वो हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर दाल को ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसका एक बढ़िया सा स्मूथ सा बैटर बनाएंगे। और इसका एक बढ़िया सा बैटर बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे 1 इंच अदरक का टुकड़ा, जिसको हमने 2 पीस में कट कर लिया था। यहाँ पर जाएंगी 4 से 5 लहसुन की जड़ें, और अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ली है 2 हरी मिर्च, जिसको हमने बीच में से कट कर लिया था। और यहाँ पर अब जाएगा 1 चम्मच सौंफ, और यहाँ पर जाएंगी 8 से 10 काली मिर्चें, और इसमें अब जाएगा 1 चम्मच के करीब जीरा। जीरे को हम इसमें डाल देंगे और इसका हमें एक स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पर डालेंगे 2 चम्मच के करीब पानी। पानी आपको इसमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमें इसका एक स्मूथ सा बैटर बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हमने इसको ग्राइंड कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि एक स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक बड़ा बर्तन और इसमें हम डाल देंगे जो हमने बैटर बनाकर तैयार किया था ना, वो हम इसमें डाल देंगे। और बिल्कुल परफेक्ट हमारा जो बैटर है बनकर तैयार हुआ है। तो इसका बढ़िया सा मिक्सचर बनाने के लिए यहाँ पर हम डाल देंगे 1 पिंच के करीब हींग, और यहाँ पर हम डालेंगे 1 टेबल स्पून के करीब नमक, 1 टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर, और यहाँ पर अब जाएगा 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1/4 टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर, और इसमें अब जाएगा हाफ टेबल स्पून के करीब गरम मसाला, और इसमें हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा। और बढ़िया सा इसमें टेस्ट लाने के लिए यहाँ पर हमने ली है थोड़ी सी अजवाइन, इसको यहाँ पर हमें क्रश करके डालना है। और यहाँ पर हमने ली है मेथी। मेथी ये कसूरी मेथी है, इसको यहाँ पर हमने क्रश करके अच्छे से डाल दिया है। इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। कसूरी मेथी से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आने वाला है। और इस टेस्ट को और डेवलप करने के लिए इसमें हम डाल देंगे 3 टेबल स्पून के करीब सूजी। यहाँ पर हमने बिल्कुल बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो आप इसकी जगह जो मोटी सूजी होती है ना, उसको आप मिक्सी ग्राइंडर में पीस लीजिए, वो बहुत अच्छी सूजी बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने जो सूजी थी वो इसमें अच्छे से मिक्स कर ली है और जो सारे मसाले थे उसको भी हमें यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है। दाल का मिक्सचर लिया था वो काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। और इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, इससे इसका जो लुक है और जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इसमें हम डालेंगे आटा। तो यहाँ पर हमने जो नॉर्मली हम घर में रोटियाँ बनाते हैं ये वही आटा है, वहाँ पर हमने ले लिया है। और इसमें हम थोड़ा थोड़ा आटा ऐड करेंगे ताकि जो हमारा मिक्सचर है वो आटे में अच्छे से गुंज जाए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा ऑयल भी डाल सकते हैं। अगर आपको लगता है कि हल्का सा चिपक रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको अच्छे से मसल कर इसका जो डो है वो बनाकर तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारा जो डो है बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं ना तो ये ज़्यादा टाइट है और ना ज़्यादा मुलायम है। तो हमें इस तरह से डो बनाकर तैयार करना है।
और यहाँ पर हमारा जो डो है बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर हम ले लेंगे एक रोल, इसमें से थोड़ा सा आटा लेकर हम इस तरह से रोल बना लेंगे और इसमें से छोटी छोटी जैसे नींबू होता है ना, उसी साइज़ की यहाँ पर लोइयाँ तोड़ लेंगे। यहाँ पर हमने जो लोइयाँ तोड़ी हैं उसको यहाँ पर हम उठाएंगे और हल्का सा हाथों में दबाकर हल्की सी जैसे चपटी लोई होती है ना, उसी तरह से हम यहाँ पर लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सारी लोइयाँ हम इसी तरह से बनाकर तैयार करेंगे। और जो ये रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और बहुत ही ज़्यादा testy बनकर तैयार होती है। इस रेसिपी को बनाने में थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा testy बनकर तैयार होती है। अगर आपने इस रेसिपी को एक बार बना लिया ना तो आप बार बार इसको बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर हमारी जो लोइयाँ हैं, जैसी हमने नींबू के साइज़ की लोइयाँ तोड़ी थी, उनको हाथों से हल्का सा हमने यहाँ पर चपटा कर लिया है और यहाँ पर हमने इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने से क्या होगा, ये चिकनी हो जाएंगी।
तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक चकला और इस पर हमने डाला है थोड़ा सा सूखा आटा और पहले हम लोई को थोड़ा सा हाथों से फैला लेंगे और फैलाने के बाद हम बेलन की हेल्प से इसको पूड़ी के साइज में बेल लेंगे। तो यहाँ पर हमने पूड़ी की साइज में इसको बेल लेना है। ये देखिए इस तरीके से हमने बेलन की हेल्प से इसको बेल लिया है पूड़ी के साइज में। तो हमारी पूड़ी हो चुकी है बिल्कुल तैयार। ये देखिए बिल्कुल पूड़ी के साइज की हमने बनाकर कर ली है तैयार।
आपको इसी साइज में पूरी को बेल लेना है। तो जो हमारी पूरियां हैं वो बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, पूरी को हम यहाँ पर तेल में डाल देंगे और तेल में डालने के बाद हम इसको हल्का सा करछल से प्रेस करेंगे। प्रेस करने से क्या होगा ना, जो हमारी पूरी है वो फूल कर ऊपर आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरी फूल कर ऊपर आ गई है। तो हम इसको उलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा गोल्डन और परफेक्ट हमारी पूरी बनकर तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा testy पूरी बनकर तैयार हुई है। और ये लीजिए तैयार है हमारी करारी सी खस्ता पूरी। और ये बहुत ही ज़्यादा testy बनकर तैयार होती है, एकदम फूली हुई है, बिल्कुल भी दबी नहीं है। ये फूला फूला गर्मा गर्म क्रिस्पी testy nasta आप कम समय में कम सामान से कभी भी तैयार कर सकते हैं। 2 in 1 recipe है जिसमें आपको पूरी के साथ साथ खस्ते का, kachori का, सबका टेस्ट आने वाला है। और इसको लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।